मध्यप्रदेश के इंदौर में कोरोना के आंकड़े लगातार बढ़ते ही जा रहे हैं इसे के साथ राहत की खबर भी मिल रही है अभी तक संक्रमितों का आंकड़ा 299 पहुंच चुका है वहीं मौतों का आंकड़ा 27 पहुंच चुका लेकिन अच्छी बात यह है कि कोरोना से संक्रमित 28 मरीज अब तक स्वस्थ होकर घर लौट चुके हैं आज 12 मरीजों को अस्पताल से डिस्चार्ज किया गया अब जानते हैं कि आज नए मरीज कहां कहां और कितनी संख्या में मिले हैं उमेश नगर से आज 2 मरीज, तिलक नगर से 2, नंदन कॉलोनी से 1, परदेशी पुरा से 1, स्कीम नंबर 70 गुमास्ता नगर से 1, लालबाग श्रवन कॉलोनी से 1, पुलिस कॉलोनी से 1, इकबाल कॉलोनी से 1, स्वामी दयानन नगर से 1, विहार कॉलोनी से 1 और अहिल्या पल्ट से संक्रमिट डॉक्टर आकाश तिवारी तरह से ठीक होकर घर पहुंच गया है उनका कहना है कि इस्पिताल में डॉक्टर और नर्सिंग स्टाफ ने उनका काफी अच्छा ध्यान रखा है मैं यहां के डॉक्टरों का आभारी हूं कि उन्होंने मुझे ठीक किया साथ ही मैं भ जगे ऐसी है जहां के लोग खुले आम घरों से बाहर निकल रहे हैं और बच्चे भी बाहर सड़कों पर खेल रहे हैं प्रशासन की सकती के बावजूद लोग इन नियमों की अंदेखी कर रहे हैं जिसके कारण कोरोना के मामलों में कमी नहीं आ रही है इस रिपोर्ट में इतना ही था ऐसे वीडियो की जुआनकारी के लिब ने रही हैं न्यूस्थींग के साथ थाइंक्यू